डियर स्टुडेंट मैं डॉक्टर राजेंदर सिंग उपस्तितूं ओनलाइन क्लास में मेरा जो लेक्चर है वो बीए सेकेंड इयर हुमेन भुगल और या मानो भुगल जिसे कहते हैं मुमेन जोगरफी और यह है में प्रिवेस जोगरफिकल थोट के स्टुडेंट के लिए भी इंपोर्टेंट लेक्चर है मानो भुगल के विकास और इतियास के करम में मद्दे काल जो की दूसरा विकास काल है इसमें अरबन या सोरी मैं फिर अरबन बोल गया अरब भुगोल वेताओं के कॉंट्रिब्यूशन पर हम चर्चा कर रहे हैं इसका ये तीसरा लेक्चर है आरब भुगोल वेताओं के कॉंट्रिबूशन या योगदान को हमने नाइन पॉइंट्स में डिस्टिब्यूट किया था जो निम्न है पर्थम जो प्राचीन भुगोलिक ज्यान की रक्षा खगोल की में विशेश प्रगती गनितिये भुगोल के क्षेतर में योगदान अक्षांस और तेसांत्रों की सुद्गन्ना और भुगोलिक वर्णन गरंत ये मैंने पूरों के लेक्चर में आपको विश् आज के लेक्चर में हम बात करेंगे और डिसकस करेंगे आरभ भुगोल वेताओं ने जो योगदान दिया था उसके जो चार पॉइंट सेस हैं उसमें है भुगोलिक कौश, भुगोलिक सिक्षा केंद्र, अलंग कारिता का अधिक उप्योग और अरभ माचितरकला, इसके बाद अरभ काल के जो भी कुछ सेस भाग है वो मैं लास्ट में आप से डिसकस करूँगा, कुछ योगदान जो अरभ भुगोल वेताओं का कहीं पर छूट गया था, उसके बारे में इस लेक्षर के लास्ट में मैं बात करूँगा, अब हम बा जो हमने पॉइंट बनाये थे, उसमें छे नंबर पे या सिक्स नंबर पे है भुगोलिक कॉस, अरभ भुगोल वेताओं ने जोग्राफिकल टिक्सिनरीज के संकलन का भी कारिये किया, इसमें विद्वान लेखक जकाउत के द्वारा भुगोलिक विसु कॉस बहुत परशि है, तथा खगोल किये भुविज्ञान तथा भुगोल के विबिन विशों को सामिल करते हुए, इकबान अल्शेफा ने भी अपना शब्द कोस लिखा है, तथा ग्यारवी स्ताब्दी के प्रारम में बौतिक भुगोल के आविश्कार तथा परवत निर्मान, जिसमें परवत निर्मान की क्रियाएं, मर्दा निर्मान आदी विशों पर विवेचन करते हुए, इबने सीना ने अपना विशु कोस बनाया था, इसी करम में ग्यारवी स्ताब्दी में अल्बाकरी ने भुगोलिक शब्द संग्रहे तैयार किया था, यहां से यह स्पस्ट प्रिलक्षित होता है कि अरब भुगोल वेताओं ने भुगोलिक अन्वेशन यात्राओं के साथ साथ, जो उस वक्त ग्यान उपलब था, उसे संकलित करने का कारिये किया गया, चाईब है डिक्सनली के रूप में हो, सब्दकोस के रूप में हो, मान्चित्र कला के रूप में हो, या भुगोलिक वर्नन के रूप में हो, या भारत भर्मन के दोरान, अल बरुनी ने जो तीन पुष्टकें लिखी थी, जो कि मैंने पूरो लेक्चर में आप से डिस्कस किया था, जिसमें किताब हिंद, दबुकोपी इंडिया, जवहरात, प्रिश्य स्टॉंस, तथा तीसरी जो बुक थी, उनकी स्थानों की सीमाएं, तथा दूरियों की सुद्धियां, ये सब बातें या सब विवरण या सबी पुष्टकें, इस बात की और संकेत करती हैं, कि अरब भुगोल वेताओं द्वारा जो कारिये किए वो यात्राओं, चाहे वो व्यापार से संबंदी हूं, चाहे वो सामराजय विश्टार से संबंदी हूं, के संबंद में की गई और जो कुछ वर्णन देखा गया उनके द्वारा यात्राओं के द्वरान वही उन्होंने अपनी पुष्टकों में लिखा है या ग्रंथों में लिखा है इनमें भौगॉलिक कौस शामिल है नेक्स्ट पॉइंट है जो सैमत नमर पे आता है वो है भौगॉलिक शिक्षा केंदर जिस परकार से भारत में नालंदा और तक्सिला शिक्षा केंदर थे इसी परकार अरब काल में भी वौगॉल वेताओं या वौगॉल के एन्वेशन और खोज के लिए कुछ की कारी हुए साथवी स्थाप्दी से ग्यारवी स्थाप्दी तक के समय में अरब सामराज्य में भौगॉलिक ज्यान का विकास करने के लिए साथ प्रमुकेंद्र स्थापित किये जो निम्न प्रकार है जेरुशलम काहिरा जो की वर्तमान मिश्र में है टोलेडो जो स्पेन में है कुष्टुंतीनिया जो टर्की में है तमिस्क जो सीरिया में है बगदाद हम सब जानते हैं इराक में है और सिराज जो भारस में है इन सिक्षा केंद्रों में विसेश कर खलीपा के परशाष्चन कारियाले परमुक रहे हैं यहां पर पूरों में भी मैंने बताया था कि बगदाद नगर में यूनानी और भारतिये गरंथों का अध्यन किया गया था और भूच से गरंथों का अर्बी भासा में अनुवाद किया गया जैसे भारतिये जो जोतिस के गरंथ जो कि प्रहमगुप्त आर्यबट वरा मिहिर तथा अन्य गरंथ सुर्य सिध्धांत के अनुवाद किये गये यूनानी विद्वानों जैसे अरस्टू, प्लेटो, टॉल्मी और स्ट्रेबो की गरंथों जिन में मुख्यत्या, जोग्राफिया और अल्माजेस्ट आधी प्रमूख हैं की का अनुवाद किया गया अरब काल में या अरब भुगोल वेताओं में या अरब सामराचे में जो एक मुख्य कारिय प्रलक्षित होता है जो भुगोलिक शिक्षा के अंदर जेरुशलम, काहिरा, दमिस्क, बगदाद और सिराज में जो बनाए गये थे उसमें एक बात सामने जो हमने अध्यन में पड़ी है कि यहाँ पर जो वहाँ पर वर्तमान उस समय में जो कारिय या खोजन विशन हो रहे थे उनका संकलन M. अन्य यूनानी या रोमन और भारतिय गरंतों का अनुवाद भी होता था इसी करम में हारू अल रसीद ने पगदाद में एक संस्ता स्तापित की थी जिसमें भासा विशे शग्यों के द्वारा अन्य यूनानी रोमन और भारतिय गरंतों का अनुवाद किया जाता था नेक्स्ट पॉइंट है एट्थ अरब मुगोल वेताओं के वर्णोनों में अलंकारी था यानि जो अनुवाद और जो लेखन का कारिये वहां किया गया था उसमें कुछ वर्णनों कहानियों को अधिक स्थान दिया गया आरब भुगोल वेताओं ने काफी मेहनत से प्राचीन यूनानी और भारतिय गरंतों का अध्यान करके उनका अनुवाद करके मौलिक गरंतों की रचना की अरब सामराज्य की व्रदी के साथ व्यापार में भी व्रदी हुई थी उन्होंने भौगोलिक तथा व्यापारिक यात्राएं भी की हैं जिसमें गनित भुगोल भौतिक भुगोल प्रादेशिक वर्णनों के गरंत लिखे गए जिसमें विश्त्रित ब्यौरों को समाविष्ट किया गया था तथा वातावर्ण और मानव के पारस्परिक सम्मंदों पर भी विजार व्यक्त किये गए हैं प्रन्तु आर्बों के भौगोलिक वर्णन में एक त्रूटी जो हमारे सामने आई है उसमें भासा को अत्यदिक अलंकृत करके लिखा गया है और कहानियों का भी उल्लेख है इसलिए भौगोलिक एम एतियासिक तथ्यों में बहुत सी काल्पनिक बातें भी सम्मलित की गई है इस कारण अरब में भौगोल एक वाश्टिक विज्ञान का रूप नहीं ले सका जो की पूरव में जो हमारा चिर्शम्मत काल था जिसमें यूनान और रॉम या ग्रीक हम जो नाम यूज करते हैं वहां पर जो विकास हुआ था वो विकास इन अरब भौगोल वेताओं के पास होते वे भी आला कि उन्होंने गनित खगोल की और व्यापार के क्षेतर में काफी कारी की हैं नेक्स्ट पॉइंट है नाइन्थ मान्चित्रकला मैपिंग ओप दा एरियाज अरब भौगोल वेताओं ने जो ग्यान प्राचीन यूग के यूनानी और रोमन मान्चित्रों की प्रनाली से मिला था उसे आगे बढ़ाया यूरोपिये देशों ने इसाई बुगोल वेताओं के प्रभाव के में जो मान्चित्रों को बाइबल और धरम गरंतों में लिखित धार्मिक विश्वास के आधार पर बड़े गलत तरीके से बनाया गया था और उसमें ये भी बताया गया कि प्रत्वी के मान्चित्र पर इसाई धरम के जो उद्गम क्षेतर है वह एक पवित्र भूमी है या हौले लेंड है तथा स्वर्ग और उसमें बाग भी परदर्सित किये थे प्रंतु आरब भूगोल वेताओं ने अपने मान्चित्रों में को बनाने में इस परकार के जो तूटियां थी या जो दोस्त थे वो नहीं किये हैं इसाई बूगोल वेताओं ने जो अभी मैंने आपको वर्णन बताया कि जो मैप बनाये थे वो वरताकार बनाये थे और उसी में हॉली लेंड को मद्धे में बताया था सुरक भी बताया चार नदियां बताई वो सब मैं एक अलग से टॉपिक पर डिसक्स करूँगा जो कि एक अंदकार दा डार्क एज अप जोगरफी का पार्ट है मैं उसमें आपको विष्टार से बताऊँगा यहां पर अरब बुगोल बेताओं ने वो तुरूटी नहीं की जो कि यूरोपिय देशों के इसाई बुगोल बेताओं या मांचितर कारों ने की थी आरब विद्वान खगोल की गनित और जोमिती यानि जोमेटरी में यूनानियों से भी काफी आगे थे इसके इलावा वे कुसुल बुगोल बेताओं और मांचितर कार थे उन्होंने स्ट्रबो की गरंथ माला जोग्राफिया के सत्रा गरंथों का तथा टॉलमी की खगोल की गरंथ अल्मा जैस्ट और जोग्राफिया सेंटेक्सिज का अरबी भासा में अनुवात किया और टॉलमी के मांचितरों के अरबी संस्करन तयार किये थे यहां उन्हों ने जो टॉल्मी ने असुदियां की थी उनको कम किया गया इसके अतिरित अरब जोगरफस ने भारतिये गरंतों से भी पूरण ये लाब उठाया यहां पर अरब बुगोलवेताओं में इद्रिसी का नाम परमुख है इद्रिसी ने मानचित्रकला में महत्वपूरण योगदान दी आरब बुगोलवेताओं में अल इद्रिसी का नाम परमुख है जिनोंने सिसली में 15 वर्स मानचित्रों का संकलन कर उनकी व्याख्या करने में व्यतीत किये इद्रिसी ने सत्तर प्रस्टों 70 पेजिज का विशु एटलस भी बनाया था जिसमें उन्होंने विशु के प्रादेशिक बुगोल के तथ्यों को व्यवस्तित करम में प्रस्थूत किया आरब मानचित्र कला में अल इद्रिसी के मानचित्र का महत्वकून स्थान है इद्रिसी ने ना केवल मुस्लिम गरंतों का अध्यन किया वरन उन्होंने इसाई गरंतों का भी अध्यन किया था इद्रिसी सिसली के बादस्या रोजर दितिय के दर्बार में रहते थे जहां उन्होंने ग्यारा सो चौपन में संसार का मानचितर बनाया जो की एक आयताकार प्रक्षेप पर आधारित था इस मानचितर में पूरो वर्ती मानचितरों की अपेक्षा एसिया के कैस्पियन सागर अरल सागर आधी का प्रदर्शन अधिक शुद था अपरिका की आकारती ज्यादातर टॉलमी के अनुसार प्रदर्शित की गई थी वैसे ही उन्होंने बनाया अन्य मुसलिम मानचितरों की तरहां इद्रिसी मानचितर में भी दक्षिन दिसा को उपरी सिरे की और रखा गया है इत्रिसी ने यह भी अनुबव किया कि जैसा की यूनानियों ने जलवाईयों के आधार पर पांच जोन बनाये थे इन्होंने उसको प्रिस्कत कर जलवाईयों वर्गी करन ये कलाइमेट जोन को का विवरन साथ भागों में किया है लिए स्टूडेंट अरब बुगोल वेता हूँ मैं इद्रसी का मांचितर कला में महत्रपुरून योगदान जिसके बारे में अभी हमने बात की है इसके इलावा अबू जैद बलखरी के द्वारा खुरासान की जलवाईयों का वर्णन मांचितरों सहित किया था तथा अल इस्थखरी ने विभिन देशों की जलवाईयों पर पुष्टक लिखी जिसमें उन्होंने कलर्ड मांचितर के द्वारा अपने वर्णनों की पुष्टी की थी इन्होंने अपनी दूसरी पुष्टक रास्ते और मुमालिक रूट्स एन्ड कंट्रीज में विभिन देशों की धरातलिये रचनाई धार्मिक व्यवस्थाईं नगरों तथा मार्गों का वर्णन किया है भुगोलवेता इबने हाकल ने अनेक भुगोलिक यातराओं पर दो पुष्टकें प्रत्वी की आकरती सेफ अप आर्थ तथा संसार के देश countries of the world जिसमें देशों का सामानने भुवतिक और आर्थिक भुगोल का वर्णन किया है इसी करम में अन्य भुगोल वेताओं का जो योगदान है वो भी महत्वपुर्ण है आर्थ भुगोल वेताओं दोरा टॉल्मी की रचनाओं का आरभ भासा में अनुवाद किया गया तथा उनका नाम अलमेश्तगी रखा गया था इसके इलावा इबन बतूता तथा इबन खाल्दून का भी भुगोलिक योगदान उस काल में परमुक रहा है Dear Student, मैंने मेरे इस व्यक्यान सहीत तीन व्यक्यान जो की मद्दे काल के सम्मन में आपके सम्मुक रखे हैं इन में जो मद्दे काल का जो मुखे डार्क एज के बाद में जो काल रहा है वो अरभुगोल वेताओं का रहा है अरभुगोल वेताओं के कॉंट्रिबूशन को या उनकी योगदान को मैंने अपने दो लेक्चर्स में कम्प्लीट किया है ये इसके बाद में हम जो नेक्स्ट लेक्चर पर डिसक्स करेंगे या तो वो हम करेंगे डार्क एज अंदकार यूग या फिर वर्तमान वोगोल पर चर्चा करेंगे यहां मैं आपको बता दूँ वर्तमान जो या आधुनिक भोगोल जो भोगोलिक विकास के करम में तीसरा स्टेज है फर्स्ट इंशेंट सेकेंड मध्यकालिन और तीसरा वर्तमान कालिन इसमें अमेरिकन भूगोल वेता, फ्रांचिसी भूगोल वेता, जर्मन भूगोल वेता, और अमेरिकन भूगोल वेता, ये भी एक काफी important discussion होगा, तो आज के लिए इतना ही, thank you, जै हिंद,